हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग the Noun यानी कि Noun का जो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टू प्लूरल्स टू meaning, ये वाला चीज़, ये वाला टॉपिक जो है डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाला वीडियो में मैंने change plurals of some foreign nouns, मतलब फॉरेन नाउन्स को कैसे प्लूरल में चेंज करेंगे, क्या क्या रूल्स है, वो सब मैंने बता दिया है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। चलिए तो आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Some nouns which have the two forms in the plural, यानी कि प्लूरल में दो ठो फॉर्म रहता है। जैसे कि हम एक ठो Noun पकड़ लेते हैं ब्रदर, ओके, ये रहा हम लोग का ब्रदर, ठीक है। ये किस में है, ये अभी किस फॉर्म में है, ये जो है ये सिंगुलर फॉर्म में है, राइट। इसका अगर हम लोग प्लूरल करना चाहें तो किस में किस में चेंज हो जाएगा ये। पहला तो है ब्रदर्स, ये जो है ब्रदर का प्लूरल फॉर्म होता है, और एक ठो है वर्ड, वो है ब्रदरेन, ठीक है, दो ठो चेंज हो गया है। अब इसका लेकिन अलग अलग meaning है दोनों का। एक ठो का meaning होता है sons of the same mother, एक ही माँ की दो, दो या दो से अधिक लड़के हो या सन्स हो, उसको हम लोग बोल देंगे ब्रदर्स, ठीक है। अब आता है ब्रदरेन की ओर, इसका meaning क्या है, members of the same community, ये है इसका meaning. तो इसका meaning क्या है, सेम कम्युनिटी का मेंबर्स हो, एक से अधिक मेंबर हो लेकिन कम्युनिटी जो है उसका कम्युनिटी वो सेम हो, ठीक है। और और एक वर्ड है, ये सब इसका कौन सा फॉर्म था, ये सब इसका प्लूरल वाला फॉर्म था, ठीक है। किसका, ब्रदर का। दो ठो है, दोनों का अलग अलग meaning है। यही तो हम लोग आज का टॉपिक है ना, जानेंगे उसको। अब नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का क्लोथ। क्लोथ ये क्या है, सिंगुलर में है। इसका क्या करेंगे हम लोग, प्लूरल में इसको चेंज करेंगे। एक तो ये क्लोथ्स में चेंज होगा और दूसरा ये क्लोथ्स में चेंज होगा। इसमें ई एस और इसमें ओनली एस का यूज किया गया है। पहले वाला का क्या meaning है, पीसेज ऑफ क्लोथ, ठीक है। दूसरा वाला का क्या meaning हो जाएगा, आर्टिकल्स ऑफ ड्रेस, ये हो गया, ठीक है। पहला का meaning क्या हो रहा है कि कपड़े का कोई टुकड़ा, तो उसको हम लोग बोलेंगे क्लोथ्स। और articles of the dress, dress में, ड्रेस से रिलेटेड जो आर्टिकल्स छपती हैं, आर्टिकल्स आते हैं, वो हो गया दूसरा वाला का meaning. इसी तरह और एक वर्ड है, ये सब वर्ड जो है पार्टिकुलर वर्ड्स है फ्रेंड्स, ये सब स्टूडेंट्स, ये सब तो आप लोगों को जानना चाहिए। डाई का क्या हो जाएगा, दो ठो वर्ड meaning, डाइज और डाइज, ठीक है। ये दो ठो, इन दोनों का नहीं, नहीं दोनों सिमिलर ही हो गया है ना, डी आई सी ई हो जाएगा, ओके। ये दो ठो ये सिंगुलर में है और ये रहा हम लोग का दोनों प्लूरल फॉर्म इसका। अब इसका क्या meaning है ये हम बता देते हैं। स्टाम्प्स फॉर कॉइनिंग, नेक्स्ट का क्या meaning है? Small cubes used in games. तो पहले वाला जो स्टाम्प फॉर कॉइनिंग, इसका meaning क्या होता है? जब भी हम लोग कॉइन को उछालते हैं, कॉइन करते हैं, तो कौन सा कॉइन रहता है? स्टैम्प्स, यानी कि व्यावसायिक मुहर रहता है, उसको ही हम लोग कॉइन करते हैं या कॉइनिंग करते हैं। तो इसका meaning ये हो गया small cube use in the games. जब भी हम लोग लूडो का गेम खेलते हैं या फिर किसी भी टाइप का और भी तरह का गेम है जिसमें हम लोग ऐसा क्यूब जो है यूज़ करते हैं खेलते वक्त, तो ये हो गया, उसका meaning हो गया डाइस। और दो ठो वर्ड है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे पर्सपेक्टिव से, देख लीजिए आप लोग। इंडेक्स का क्या हो जाएगा प्लूरल में? इंडेक्सेस और इंडिसेस, दो ठो meaning हो गया, दोनों का डिफरेंट डिफरेंट meaning है। पहला का है टेबल्स ऑफ कंटेंट्स, ये रहा। नेक्स्ट वाला क्या हो जाएगा? साइंस यूज्ड इन एल्जेब्रा, ठीक है। पहला का meaning क्या हो जा रहा है? टेबल ऑफ कंटेंट। कंटेंट मतलब होता है, मान लीजिए एक बुक है, उसके फ्रंट में हमेशा एक ठो इंडेक्स छपा हुआ रहता है कि स्टार्टिंग पेज से लेके एंड पेज तक क्या क्या उसमें डिटेल है, उसका एक हेडिंग या टॉपिक लिख दिया जाता है, उसके लिस्ट को हम लोग कंटेंट्स बोलते हैं, ठीक है। टॉपिक्स और हेडिंग के लिस्ट को कंटेंट। तो टेबल ऑफ कंटेंट रहेगा, उसका माने है इंडेक्स, इंडेक्सेस, ठीक है, कंटेंट का एक टेबल। नीचे है इंडिसेस, ये जो है अलजेब्रा में एक तरह का साइन है जिसको यूज किया जाता है प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, इंडिसेस, ठीक है। Algebra sorry signs use in the algebra, algebra में जो साइन यूज होता है उसको इंडिसेस। आखिरी वर्ड है जो लास्ट वर्ड है स्टाफ, ये सिंगुलर में है, इसका प्लूरल में क्या चेंज हो जाएगा? स्टेप्स, और एक तो क्या है meaning इसका? स्टाफ्स। दोनों तरह से इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं और दोनों का ही अलग अलग यानी कि डिफरेंट meaning है। पहला का meaning है पोल्स और दूसरे का meaning है department in the offices. Office में जो स्टाफ्स नहीं होते हैं उसका जो डिपार्टमेंट है, विभाग है, वो हो गया हम लोग का स्टाफ्स, और एक तो स्टेप मतलब हो गया पोल्स। तो स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक क्या रहेगा, nouns with the two meanings in the singular, यानी कि सिंगुलर में है फिर भी उसका दो ठो meaning है, तो ये वाला डील करेंगे। आज बस इतना ही। अगर आप लोग इसका कंटेंट अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.